हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? Chetna's Kitchen में एक बार फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं चटपटे और मसालेदार, बहुत ही मज़ेदार पोहे बनाएँगे और जिसको बनाना तो बहुत ही आसान है और बच्चों को ये सबसे फेवरेट डिश है पोहे। तो आप हल्के फुल्के नाश्ते में इसके, इसको बना के और फटाफट खा सकते हो और जब भी कोई मेहमान आए तो आप फटाफट बना सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ये पोहे लिए हैं लगभग एक कटोरी और सबसे पहले हमें इनको भे भिगो देना है। थोड़ा सा पानी डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना और सिर्फ एक से डेढ़ मिनट तक ही इसको भिगो के रखना, वरना ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे। तो इसके लिए मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर, एक बड़े साइज़ का प्याज और दो से तीन मैंने हरी मिर्ची ली है जिनको मैंने कट कर लिया है। और आज मैं इनके अंदर डालने वाली हूँ मटर। वैसे मैंने मूंगफली वाले पोहे भी अपलोड कर रखे हैं, वो भी देख सकते हो, लेकिन आज मैं यहाँ पे मटर डालूँगी जिससे बहुत ही मज़ेदार पोहे बन के रेडी होंगे। तो ये देखिए हमारे जो पोहे हैं वो बिल्कुल अच्छे से भीग चुके हैं। अब हम इनका पानी अलग कर देंगे। तो आप यहाँ पे थोड़ी सी सावधानी बरतिए क्योंकि ज़्यादा देर पोहे को मत भेना वरना ये गल जाएंगे। तो ऑयल गर्म होने के बाद में हम इसके अंदर डाल देंगे प्याज और प्याज को थोड़ा सा हल्का फ्राई कर लेंगे। उसी के साथ हम डाल देंगे यहाँ पे हरी मिर्ची और हरी मिर्ची और प्याज को हमें थोड़ा सा हल्का फ्राई कर लेना है जब तक इनका कलर है वो चेंज ना हो जाए। तो ये देखिए प्याज और हरी मिर्ची हमारे बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और अब हम इसके अंदर डाल देंगे मटर ताकि मटर सॉफ्ट हो जाएं, इसलिए हमने मटर को पहले डाल दिया मसालों से पहले। तो ये देखिए मटर को हमें अच्छे से सॉफ्ट कर लेना है, थोड़े से टाइट नहीं होने चाहिए मटर, मतलब पक जाने चाहिए, तभी हमारे पोहे का टेस्ट अच्छा आएगा। तो अब हम इसके अंदर डाल देंगे टमाटर कटा हुआ और वो भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम हम यहाँ पे हाई रखेंगे ताकि फटाफट बन जाए ये सभी चीज़ें। तो ये देखिए हमारे जो मटर मटर वाले पोहे हैं उनका जो उसके साथ जो प्याज और टमाटर हैं वो भी हमारे अच्छे से पक चुकी हैं। अब हम इसके अंदर डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और हम डाल देंगे यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर। वो बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो उसको स्किप भी कर सकते हो लाल मिर्ची पाउडर, उसके बगैर भी वे बहुत अच्छे पोहे बनते हैं। तो इसके अंदर थोड़ा सा नमक डालेंगे क्योंकि हमने सब्जियां ऐड कर दी। आप चाहो तो इसके अंदर और भी सब्जियां ऐड कर सकते हो जिससे बहुत अच्छा टेस्ट भी आएगा, लेकिन मटर के साथ तो बहुत ही मज़ेदार टेस्ट आता है पोहों का। तो मैंने लाल मिर्ची भी डाल दी है और इसको भी थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। लाल मिर्ची मैंने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच डाली है। तो बस अब हम इसको अंदर पानी डाल देते हैं। पानी हमने इसलिए डाला है ताकि जो ये मटर हैं वो अच्छे से पक जाएँ, सॉफ्ट हो जाएँ। तो ये देखिए मटर हैं वो हमारे अच्छे से पक चुकी हैं बिल्कुल, मतलब कि प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची और मटर सभी चीज़ें हमारी अच्छे से पक चुकी हैं। इधर हमारे पोहे हैं वो बिल्कुल रेडी हैं भीग कर। और ये देखिए अब हम इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला। मैंने यहाँ पे गरम मसाला डाल दिया ताकि ये अच्छा सा टेस्ट आ जाए सभी सब्जियों के अंदर। और जब इसके अंदर पोहे जाएंगे तो उनके अंदर भी ये टेस्ट हो जाए गरम मसाले का। तो अब हम इसके अंदर भीगे हुए पोहे डाल देंगे और पोहों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। हम यहाँ पे गैस का फ्लेम कम कर लेंगे वरना जो पोहे हैं वो चिपकते हैं कढ़ाई के फटाफट। तो ये देखिए हमारे पोहे हैं वो कितने खिले खिले बने हैं, बहुत ही मज़ेदार पोहे बन के रेडी हुए हमारे। तो आप अगले अगली बार जब भी कभी पोहे बनाए तो इस प्रकार ज़रूर बनाना, बहुत अच्छे लगेंगे, बच्चों को भी बहुत ही पसंद आते हैं ये रेसिपी और फटाफट बन भी जाती है। सिर्फ दो से तीन मिनट के अंदर ये रेसिपी तैयार हो जाती है। तो मैंने इसको अलग बर्तन में निकाल दिया, थोड़े से मैंने इसके ऊपर नमकीन डाल दी है और थोड़े से कच्चे प्याज, टमाटर और हरा धनिया डाल दिया। तो ये देखिए हमारे चटपटे पोहे बनकर मज़ेदार तरीके से रेडी हुए हैं, बहुत ही टेस्टी भी बने हैं और बहुत ही बनाना इसको आसान भी है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करना इस रेसिपी को, बहुत अच्छी लगेगी सबको और बच्चों को तो खासकर बहुत ही ज़्यादा पसंद। तो ओके फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आज वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और उसके पास में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करना, जिससे मैं जो भी नोटिफिकेशन वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके पोहे कैसे बने। तो ओके, मिलते हैं अगली वीडियो में एक बार फिर से एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।